कि एमस 23 पी एक कस्टमर है वो डी की शॉप में अपना ब्रूच जो उसने कोट में लगा रखा था वो भूल जाता है तो डी का जो असिस्टेंट वो उसको ब्रूच मिलता है वो उसको एक ड्रॉवर में रख देता है मंडे डिस्कवर होता है कि साब यह मिसीं है तो क्या डी को लैबल माना जा सकता है देखिए सब आपकी शॉप थी आपका एंप्रॉई आपका एजेंट था तो जो फाइंडर ऑफ दे लॉस्टेंट होता है उसके ड्यूटी होती है कि वो उसको समाल के रखेगा अगर आपने इसको समाल के नहीं रखा तो आप में प्रिज्ट और कॉंट्रेक कर दिया क्सि कॉंट्रेक का ब्रिच हो गया तो आप लाइबल कहला हो गी सिंपल सी बात है, पहले कॉसी कॉंट्रेक की डेफिनेशन, फिर फाइंडर ओफ दा लॉज गूड एक बेली होता है, बेली को रिजनेबल केहते नहीं पड़ती है, रिजनेबल के नहीं करी तो लॉज देना पड़ेगा